हलो दोस्तो नमस्कार देव्यमाईस टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है आकाश रवास्तो तारिक है चार अक्टूबर 2022 और हम बात कर रहे हैं देहिंदू के डेली एडिटोरियल एनलिसिस को आसान भाषा में समझने की इसका फ्री पीडिये फ़र दूसरे व पहला आर्टिकल रहेगा एवरी ड्रॉप काउंट्स देन वी विल डिसकस लव एंड लॉस और लास्ट में बात होगी विद्ध रूपी अंडर प्रेशर वट नेक्स्ट वन बाइवन तीन हो है एडिटोरियल आर्टिकल के क्रक्स को आसान भाषा में समझने का प्रियास कर आज का पहला आर्टिकल वो है एवरी ड्रॉप काउंट्स हर बूंद माइने रखती है दे इंफ्रेस्ट्रक्ट्टर क्रेटेड़ एस पार्ट अफ जल जीवन मिशन मस्ट पी लॉंग लास्टिंग जल जीवन मिशन के हिस्से के रूप में बनाया गया बुनियादी धाचा दिर्ग गालिक होना चाहिए आर्टिकल में बात हो रही है जल जीवन मिशन की जिसके तहत 2024 तक सभी ग्रामिड धरों में नल से पानी मोहिया कराने की बात कही गई है और आगे इस बात पर भी जो सरकारी आकड़े हैं उनके तहत यह बताया जा रहा है कि 2019 में जब इस मिशन की शुरुवात हुई थी तब से अगर हम आज का अगर कंपेरिजन करते हैं तो लगबग 37 प्रतिशत जो पेनिट्रेशन है वो बढ़ चुका है ग्रामिड भारत में जो नल से पानी घर के अंदर पहुचा जाता है उसकी बात हो रही है और इसमें एम्त है कि 55 लिटर प्रत जीवन मिशन की बात करते हैं दोजार चौबीस तक इसमें सभी गरामिड घरों में पानी पहुचाना है इसमें जो डिमांड सप्लाई रहेगा साइड मैनेजमेंट रहेगा लोकल लेवल पर ही उसके निर्धारन करना होगा इन सब के साथ में जो दूसरी पहले से सेंट्रल और इसमेंट की स्कीम चली आ रहे उसके साथ ही इसका कवरेज होगा इन सब के लावा जो लोकल इंफ्रस्ट्रक्चर होता है कि इस तरीके से जो वेस्ट वाटर है उसका इसका रियूज किया सकता है खेती के लिए दूसरे परपस के लिए इस पर भी इसका जोर है चुंकि आर्टिकल में बात कही जा रही है कि महज सिर्फ connection एक बार देना आवशक नहीं होता, बलकि उस नल से पानी भी आना चाहिए, ये काफे important हो जाता है, एक recent audit की बात करते हैं, प्राइवेट audit, तो उसके अनुसार लगभग 62 प्रतिशत जो ग्रामीर घर है, उनमें जो नल है, व इनकी report में तो उसके हिसाब से लगभग 46 प्रतिशत जो नल लग हैं, वो काम कर रहे हैं, चुकि दोनों के आकड़ों में भिन्नता है, उसका सिधा सा कारण है कि जो sample size होती है, जो प्राइवेट audit है, उसका sample size काफी छोटा है, जबकि जो government की Parliamentary standing committee का audit रहता है, उसका sample size काफ स्वभाविक हो जाता है, अब आगे ये भी बात कही जा रहे है कि सर्वे ये दिखाता है कि state level पर काफी विशमताय देखने को मिल जाती है, तमिलनाडू, हिमाचल प्रदेश, गुवा, पुडुचेरी की अगर बात करते तो लगभग 80 प्रतिशत से जादा घरों में पानी 70 प्रतिशत जो घर है वहाँ पर 7 दिन पानी आता है और लगभग 8 प्रतिशत जहां पर हफते में एक दिन पानी आता है, इन सब की बात अगर आगे की जाती है तो औस तन अगर बात की जाए प्रते घरों की तो लगभग 3 घंटे पानी आता है, अब आगे जो रिपोर्ट ह है उस में सर्वे में यह भी बताए गहा है कि समस्या देखने को मिल रहे тех है जो कलो क्लोरीन का कॉंटेमिनेशन है क्लोरीन की मात्रा है वह काफी ज्यादा देखने को मिल रहे है पानी में यह चिंता का विषय है और इसको सरकार को इस ध्यान देना होगा, चुकि जो केंद्र सरकार है, राजियों के बीच में जो विशमताएं देखने को मिल रहे हैं, कहीं पर 80 प्रतीशत से जादा पेनिट्रेशन है, कहीं पर 50 प्रतीशत से कम पेनिट्रेशन है, तो इन विशमताओं की और केंद्र सरकार को ध्यान देना होग और ये सुनिशित करना होगा कि जो भी बुनियादी धाचे जल जीवन मिशन के तहत में बनाये गए हैं वो सिर्फ जुनावी वादेव पुरा करने के लिए नहों बलकि दीरग कालिक हो और इससे जो ग्रामीर भारत है उसमें जो आम जन जीवन है उसमें बदलाओ महसूस हो या दरिच्चिक हानी कारक साधनों के साथ खेल में भीड़ नियंत्रन घातक हो सकता है आर्टिकल में बात हो रही है अभी इंडोनेशिया के पूर्वी जावा में कंजुरूहन स्टेडियम में जहां पर एक फुटबॉल मैच के दौरान वहाँ पर अफरा तफरी मज जाती है और भगदण मजने से लगभग 125 से जादा लोग अपनी जान गवा देते हैं जो दर्शक है कईयों का सीधा आरोप पुलिस पर जाता है कि जिस तरीके से पुलिस जो दर्शक है उनके साथ अमानुवी व्यवार पुलिस का आता है उससे घटना इतनी जादा और दुखद हो जाती है चुकि कुछ जो प्रशंशक हैं दर्शक हैं मैच के दौरान फील्ड पर आ जाते हैं नोग जोग हो जाता है और ऐसे में पुलिस द्वारा जो आसुग ऐसे उसको तुरंट उसको छोड़ दिया जाता है और जिससे स्टेडियम चुकी स्टेडियम जो होता है स्टेडियम एक बंद इस एरिया होता है बीच में मैच होता है इधर सब दर्शक दिरगा में चारो तरफ बैठे रहते हैं इंट्री एक्जिट के लिए कुछ ही सुनशित इस्थान होते हैं और जो कि गेट के द्वारा मैच के दो, तीन लोग एक साथ में अंदर कर सकते हैं अगर एक साथ ऐसे से खड़े हो जाते हैं और जब भगदार हो जाते हैं तो और शोटे खोटे जो निकास होते हैं वह बंध हो जाते हैं यही हुआ इंड़्ोनेशया के केस में कुछ और घटनाओं का भी जिक्र किया जा रहा है कि इससे पहले पुलिस पर काफी आरोप सीधा सीधा जा रहा है और अन्य घटनाओं की भी बात करते हैं जिस तरीके से कैमेरोन पर हुआ था अफ्रिकन कप अफ नेशन जन्वरी 2022 में जहां पर आठ लोगों की ऐसे ही हाथसे में मृत्ति हो जाती है इजिप्ट में 2012 में एक हाथसा होता जहां पर चहुतर जो दर्शक रहते हैं उनकी मृत्ति हो जाती इसके लामा 97 लोगों की मृत्ति इंग्लेंड में 889 हो जाती है और तीनों ही जो इंसिडेंट होते हैं दुकर इनमें कॉमन बात ये रहती है कि जो आरोप जाता कहीं न कहीं जो पुलिसिया मेनेजमेंट रहता है किस तरीके से भील को नियंतरन करने का उपाय किया जा रहा है उस पर आर अल्रेडी कई सारे गाइडलाइन दे चुकी है कि किस तरीके से स्टेडियम को जाता सेफ बनाया जाए उसमें वो क्राउड कंट्रोल भील नियंतरन के लिए किसी भी तरीके के हथियार उपयोग की मना ही करती है इवन वो उसका तो यह कहना होता कि आप हथियारों को अब वो मामले को अपने संग्यान में ले लिया है और जो भी दोशी होंगे पुलिस दोशी है तो उन पर आगे कारवाई भी की जाएगी किन्तु यह दुखत घटना घटित हो चुकी है और अब आने वाले समय में देखना होगा किस तरीके से खेलों को लेकर और खेलों में ऐसे घटना दोबारा नहों उसके लिए क्या देरगेकाले की परिणाम और उपबंद किये जाते हैं अंतिम आर्टिकल के अब हम बात करेंगे रुपए के दबाओं में आने से आगे क्या होगा विद्ध रुपी अंडर प्रेशर वाट नेक्स्ट आर्टिकल को लिखा है डी सुभराओ साहब ने जो की रिजर्व बैंक आफ इंडिया के भूतपूर्व गवर्नर रह चुके हैं 2018 से 2013 तक में इस पेरियड की दो प्रमुक घटनाओं को भी जिक्र कर देता हूं क्योंकि अगया आर्टिकल में उसकी बात कही गई है 2008 में ग्रेट जो अमेरिका में जो मंदी आई थी वो रहता है और 2013 में टेपर टेंटरम होता है दोनों ही यूएस से रिलेटेड घटनाए हैं और आज की जब हम बात करते हैं उससे 2013 का जो टेपर टेंटरम होता है उसको जोड़क आर्टिकल लिखा गया है कि किस तरीके से आज के घटना में और आज का जो महौल चल रहा है जिस तरीके से रुपए लगाता डिप्रिशेट कर रहा है जो बैंक पॉलिसी है यूएस फेटर लगातार उसको एग्रेसिवली रेट हाइक करता जा रहा है उसका क्या आसर मंदी आती है लेमन प्रदर जब डिफाल्ट कर जाते है उसे शुरू होता है तो ऐसे में जो मार्केट होता है वो काफी डाउन हो जाता है और मंदी से निकलने के लिए सरकार इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देती है कई सारे मेजर लिए जाते हैं जो बैंक है यूएस क spending उसको बढ़ा दिया जाता है ताकि जो डिवांड है वो create हो सके और धीमेदी में देखा जाता है 2013 आते आते इस्तितिया नियंत्रण में आचुकी होती है यूएस के तब 2013 में अचानक से यूएस द्वारा ये अनॉंस कर दिया जाता है कि जो भी ये counter measure लिये जा रहे थे investment के उसको सरकार अब धीमेदी में रोल आउट करें कि back कर लेगी और साथ ही साथ में जो यूएस गवर्मेंट जो यूएस बैंक फेडरल बैंक द्वारा जो अचानक से rate hike जो rate है interest rate उसको बढ़ाया जाने लगा इसका असर क्या हुआ इसका असर पूरी दुनिया पर ये देखने को मिला कि जिस तरीके से जब rate अचानक से बढ़ाया गया तो डॉलर को जो अभी इससे पहले कई देशों में कई कंपनियों में जो निवेशित हैं वहां से जो investor उसक तो वहां पर जोखिम भी न के बराबर हो जाता है इससे चुकि काफी अचानक से किया गया पूरी दुनिया को उमीद नहीं थी तो काफी भै का महौल हो गया और पूरी दुनिया में वित्तिय संकट की एक इस्थिती देखने को नजार आने लगी भारत भी उसका काफी बु प्रजबूत भी हो चुका है तो अब इन सारी सिचुएशन को आगे अर्टिकल में डी सुबराओ साब ने डिसकस किया है जिस तरीके से पिछले एक साल में रुपए 10 प्रतीशत से जादा इसका अब मुल्यान हो चुका है डिप्रेसेशन हो चुका है जो एक साइकलोजिकल लिवल था रुपए का के 80 उसको भी रुपए तोड़ चुका है तियासिक तोर पर सबसे ज़्यादा नीचे भी हो चुका है इनके द्वारे कहा जा रहा है कि दो कारण से यह सब हो रहा है पहला जो हमारा करेंट अकाउंट डेफिसिट है वो लगातार वाइडर होता जा र भाहा जारा उससे जो कैपिटल है उसको जो निवेशक होते है उसको निकाल कर वापस यूएस की तरफ लेते जा रहे हैं अब यह भी बात कही जा रहे जिस तरीके से आज के समय कि अगर हम बात करते हो जो एक्स्चेंज रेट होता है उसको काफी नस्दीक से जो फंडामें हो चुकी है और इन सब के बाद आज जो भारत के पास जो फोरें रिजर्व है उससे भी हमारी नीतियों को काफी मजबूती मिलती है आगे ये बात कहीं जा रही है कि अभी निकट भविश में जो फेडरल बैंक द्वारा जो भी उपाय किये जा रहे हैं वो उसी दिशा में द है और इसमें बहुत सारी बाते पर भी जोर दिया गया है बैसिकली इस तरफ इंगित किया गया कि जो भी सिचुएशन आज चुकि ग्लोबल सिचुएशन जादा उत्तरदाई है यो रुपय की वैलू लगातार घट रहा है हमारा जो करेंट जो अकाउंट डेफिसिट है व अब बात कही जा रही है कि हमारे foreign exchange reserve की बात कही जाए चुकि यह बहुत बड़ा question प्रवाइड कर देता है अगर जब किसी भी देश की currency होता है वो depreciate करती है तो अगर foreign reserve sufficient है foreign exchange reserve तो ऐसे समय डॉलर को sell out कर दिया जाता है open market में OMO द्वारा और रुपय की value और जाता गिरने स कुछ हट तक रुपय अथवा उस देश की जो भी currency है उसको बहुत तेजी से गिरने से थोड़ा सा उसको cushion मिल जाता है control वो आने के संभावना उसकी बढ़ जाती है जिस देश के पास जितना अधिक foreign exchange reserve हो का उसके पास यह शक्ति उतनी जादा थवा वो जो cushion है वो उतना ज जो GDP है उसके ratio में अगर देखा जाए तो डिस उबराव साब का यह कहना है कि जो मार्च 2022 में 21 प्रतिशत पर था वहीं अब उमीद यह है कि 2023 का जो financial यह रहेगा तब यह 17 प्रतिशत के आसपास इसका ratio आ जाएगा और यह जो 2013 में जो tantrum टेपर जो टेपर tantrum हुआ था उस सम में भारत का जो यह ratio बन रहा था वो 15 प्रतिशत बन रहा था और 17 प्रतिशत और 15 प्रतिशत में बहुत जादा अंतर नहीं होगा अब चुकि यह भी बात कही जा रही कि जिस तरीके से अब लगातार क्या हो रहा है रुपए डिप्रिशेट कर रहा है डॉलर मजबूत हो रहा है तो ऐसे में क्या होगा इंपोर्ट और दादा महंगा होगा क्योंकि जो raw material है वो महंगे होगा हमको जादा पैसा देना है चुकि आगे बहुत सारे जो European country, Western country वहां पर recession की बात भी article में कही जा रही तो ऐसे में अल्रेड़ी जो बाहर के market है वहां पर demand कम है तो अब जब demand कम है तो हमारा जो export हो रहा था अब export भी गिरेगा इसकी बहुत जादा संभावना है अब इन सब के अलावा जो कुछ सुधार होने की संभावना देखी जा सकती है किन्तु यह इतना भी नहीं होने वाला है जिससे भी अचानक सही पूरा मुल्चुल परिवर्तन हो जाए भारत रहिश्या के अगर के इसकी बात करते हैं तो दोनों देश्यों के बीच में रुपए रुबल ट्रेड की ब में जब यह चीजे पूरी तरीके से वेवारीक तोर पर निरधारित कर दी जाएंगी शायद कुछ सुधरता हुआ देखने को मिले अब यह भी बात कही जा रही कि जिस तरीके से आर बी आई इंटर्वीन करता है जब मार्केट में रुपए लगातार गिरने लग जा रहा तब उस समय डॉलर को बेच के रुपए को बचाने का प्रयास किया जा रहा था तो इनका कहना है कि आर बी आई को लगातार जो अपना फोरें रिजर्व एक्शेंज उसको बेचकर ऐसा नहीं करना चाहिए बलकि को थोड़ा सा और इंतजार करना चाहिए रुपए में अग पास किया जाए जो रियल इफ्यक्टिव एक्शेंज रेट होता है रुपए का तो यह बिसिकली एक ब्रॉडर मेजर होता है कि जो वैलू है वो वैलू ठीक चल रही है ऑवर वैलू यू है अगर बात करें तो अभी भी रुपए जो है वो ओवर वैलू के टेगरी में आ र जब थोड़ा से रुपय और गिरेगा उसके बाद चुकी जब रुपय की कीमत गिरेगी तो support को boost मिलेगा export को और साथ ही साथ में जो import और महंगा पड़ेगा तो ऐसे में बहुत सारे जो material होते हैं अगर छोड़ दिया तो हम उस पर थोड़ा सार कंट्रोल करने की तरफ आगे भी बढ़ेंगे जिससे अंतोगत्वा क्या होगा एक्सपोर्ट बढ़ेगा और इंपोर्ट अगर घटेगा तो जो current account balance है जो लगातार वाइडर होता जा रहा है उसको narrow होने में मदद मिलेगी और रुपय की value में घटाव होता है जो इंपोर्ट होता है वो महंगा हो जाता है एक्सपोर्ट थोड़ा सस्ता हो जाता है तो overall जो महंगाई होती है वो बढ़ेगी और यदि जब महंगाई बढ़ती तो bank क्या करती है बैंक में अपनी मौद्रिक नीती monetary policy द्वारा पर चेक लगाने का प्रयास करती जो अल्रेडी बैंक बेतर देरी किसे कर रही है अब अन्त में डी सुबराओ जी फॉर्मर यूएस ट्रेजरी सेक्रेटरियन सेक्रेटरी जॉन भी कॉनली का एक फेमस कोट को याद करते हैं जिसमें उन्होंने का है कि the dollar is our currency जो dollar है वो हमार अले विनमय का कार ये करेगी किन्तु it's your problem पर ये आप के लिए सरदर्ध बनी रहेगी आज के हिंदू के आर्टिकल में इतना ही अंततक बनी रहने के लिए धन्यवाद